गाइस सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स के बीच इस आईपीएल का जो क्वालिफायर का सेकंड मैच खेले जाने वाला है, मतलब गाइस SRH vs RR के बीच जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में गाइस मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रेडिक्शन देने वाला हूं। गाइस ये वाला मैच दोनों ही टीमों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट मैच है, आप कह सकते हैं मतलब डू एंड डाई वाला मैच है। जो भी टीम ये वाला मैच जीतेगी वो सीधा पहुंच जाएगी आईपीएल 2024 के फाइनल में और वहां पे उसकी टक्कर होने वाली है केकेआर से। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई आज का मैच एक तो कौन से मैदान पे होने वाला है, तो आपको बता दूं गाइस आज का जो मैच खेला जाएगा वो खेला जाएगा एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में। और चेन्नई का गाइज ये जो ग्राउंड है ना, यहाँ का जो पिच है ना वो काफी ज्यादा डिफरेंट होने वाला है। और साथ में गाइज आज के मैच में गाइज ऐसे कौन से प्लेयर्स हैं जिनको लेके अपन विनिंग कर सकते हैं, ये सारी चीजें गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए आपको ये वीडियो कंप्लीट वॉच करना है। गाइज कल के मैच की जो मेरी प्रिडिक्शन थी वो बिल्कुल सही गई। मैंने आपको बोला था भाई राजस्थान रॉयल्स के दो प्लेयर हैं, इनको आप अपनी टीम से बिल्कुल भी ड्रॉप मत करना, एक तो रविचंद्रन अश्विन और एक यशस्वी जायसवाल। मेरे कहने पर गई दोनों को बहुत सारे लोगों ने अपनी टीम में रखा और उन सभी भाइयों की गाइस काफी अच्छी विनिंग हुई। और अपन ने जैसी विनिंग लास्ट मैच में की है ना, अगर वैसे ही विनिंग अपन को आज के मैच में भी करनी है तो आप ये वीडियो पूरा देखिए। साथ में गाइस आपको बता दूं SRH vs RR के बीच जो आज के मैच की मैं आपको टीम प्रेडिक्शन देने वाला हूं उसमें गाइस देखिए कुछ प्लेयर है जो आज के मैच में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कौन कौन से प्लेयर्स हैं, एक तो गाइस देखिए संजू सैमसन। संजू सैमसन राजस्थान रॉयल्स की टीम के कप्तान है और हाई प्रेशर वाले मैच में मुझे लग रहा है एक ये जिम्मेदारी के साथ खेल सकते हैं, तो इनका रोल इंपॉर्टेंट होगा। इसके अलावा ट्रेविस हेड, ट्रेविस हेड का देखिए गाइस कोई भरोसा नहीं है, ये अटैकिंग बैट्समैन है, अगर ये चल गया ना तो बहुत लंबा चलने वाला है, नहीं तो ये पहले ही ओवर में आउट हो जाएगा, उस तरीके का प्लेयर है। इसके अलावा गाइस आपको बता दूं रविचंद्रन अश्विन और आवेश खान, ये राजस्थान रॉयल्स के दो बॉलर ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं लास्ट चार पांच मैचों से काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं और आवेश खान का रिकॉर्ड तो गाइस कहीं ना कहीं एसआरएच के अगेंस्ट भी अच्छा है, तो ये इंपॉर्टेंट पिक है। और पांचवा प्लेयर है पैट कमिंस। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई अगर अपन इस टीम में, अगर अपनी टीम में इन पांच प्लेयर्स को रख लेते हैं तो बाकी के छह प्लेयर कौन से होने वाले हैं जो आपको आज के मैच के स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग को जिता के देने वाले हैं, तो वो गाइज मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। और गाइज जैसी विनिंग अपन ने लास्ट मैच में की, अगर वैसी विनिंग इस मैच में और आगे आप करना चाहते हो तो भाई को गाइस पक्का से सपोर्ट करिए। इस वीडियो पे गाइस पक्का से लाइक कर देना। इस वीडियो पे लाइक का टारगेट है बीस हजार लाइक्स का।
और अगर गाइज आप इस वीडियो पे लाइक करते हो, मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करते हो, और गाइज इस वीडियो को अगर आप पूरा वॉच करते हो तो गाइज आप दस हजार रुपए विन कर सकते हो। मतलब केवल आपको वीडियो पे लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है और कंप्लीट वीडियो देखना है, आप गिव अवे विन कर जाओगे। तो लाइक करने पे आपका भाई तो खुश होगा ही होगा, साथ में आप भी गिव अवे विन कर जाओगे। और आज के मैच में गाइस कई बड़े अपडेट्स है जो मैं आपको बताऊंगा, इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखना। अब गाइस देखिए SRH vs RR मतलब सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स की आज के मैच में क्या प्लेइंग इलेवन हो सकती है वो अपन एक बार देखते हैं। अगर एसआरएच की बात करूं तो भाई ट्रेविस हेड के साथ अभिषेक शर्मा ही ओपन करने वाले हैं। इसके बाद नंबर तीन पे राहुल त्रिपाठी आएंगे, नंबर चार पे नीतीश रेड्डी, शाहबाज अहमद गाइस मुझे थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है कि आज के मैच में खेलेगा या नहीं खेलेगा, क्योंकि परफॉर्मेंस शाहबाज अहमद का उतना अच्छा आ नहीं रहा। इसके अलावा Heinrich Klaasen, Abdul Samad, Sanvir Singh, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, Vijay Nath और नटराजन। आज के मैच में एसआरएच की तरफ से आपको दो बदलाव देखने को मिल सकते हैं, एक तो सनवीर सिंह और शाहबाज अहमद, ये मुझे दोनों डाउटफुल लग रहे हैं। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न सभी लोगों के दिमाग में चल रहा है कि भाई इस team में से अपन बॉलर्स में से किसको पिक करें। बॉलिंग सेक्शन में पैट कमिंस भी है, भुवनेश्वर कुमार भी है, विजय नाथ भी है, नटराजन भी है। तो गाइस मैं अभी आपको बताऊंगा कि M A Chidambaram stadium Chennai में कौन से बॉलर्स का रिकॉर्ड अच्छा है, उसके बेस पे अपन आज के मैच के बॉलर्स का सिलेक्शन करेंगे। इसके अलावा राजस्थान रॉयल्स की तरफ से यशस्वी जायसवाल और कैडमोर, ये दोनों गाइस ओपन करने वाले। नंबर तीन पे संजू सैमसन, फिर रियान पराग, फिर ध्रुव जुरेल आएंगे। इसके बाद Shimron Hetmyer, Rovman Powell, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Sandeep Sharma और युजवेंद्र चहल। अब गाइज आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, जब SRH vs RR के बीच जब मैच होता है ना, तब गाइज कौन-कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस करते हैं, मतलब उनका हेड टू हेड स्टैट्स क्या है। इसके अलावा M A Chidambaram stadium Chennai में कौन से प्लेयर्स का रिकॉर्ड अच्छा है, साथ में गाइज आपको कप्तान वाइस कप्तान का सटीक सिलेक्शन दूंगा और प्लेयर बैटल बता दूंगा जिससे आप बड़ा प्लेयर आज के मैच पे ड्रॉप कर पाओगे। इसलिए कंप्लीट वीडियो देखिएगा और जो वीडियो पे आपको लाइक का टारगेट दिया है वो आपको कंप्लीट कराना है। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, पक्का से दबा देना, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना। अब सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स की तरफ से जो बॉलर्स है, इनमें से कौन से बॉलर्स कितने ओवर्स कराएंगे और कब कराने वाले हैं, और स्पेशली डेथ में कौन कराएगा पंद्रह से बीस ओवर्स में। तो अगर मैं राजस्थान रॉयल्स की बात करूं या सनराइजर्स हैदराबाद की बात करूं तो एसआरएच की तरफ से भुवनेश्वर कुमार, पैट कमिंस, विजय नाथ और टी नटराजन, ये मुझे लग रहा है अपने कंप्लीट ओवर्स करेंगे। और जो रिमेनिंग ओवर बच जाएंगे ना, वो शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी डाल सकते हैं। तो शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी को तो उसी कंडीशन में बुलाया जाएगा जब कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही है और बॉलर्स विकेट नहीं ले पा रहे, तब इन दोनों से कराया जा सकता है। और जो पंद्रह से बीस ओवर है ना डेथ वाले, वो कराएंगे पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार और नटराजन, ये तीनों काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है क्योंकि डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं। इसके अलावा आरआर की तरफ से ट्रेंट बोल्ट, आवेश खान, चहल, अश्विन, संदीप शर्मा, ये team अपने पांच बॉलर्स के साथ ही जाने वाली है और ये पांचों अपने कंप्लीट ओवर्स कर देंगे। और जो डेथ की बॉलिंग करेंगे ना पंद्रह से बीस ओवर वाली, वो करेंगे यजवेंद्र चहल, संदीप शर्मा और आवेश खान। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई आज के मैच में इतने सारे बॉलर्स है, बट आज के मैच में कौन सा बढ़िया होगा? तो देखिए बॉलर्स का सिलेक्शन गाइस उस चीज पे भी डिपेंड करेगा कि आज के मैच के प्रेशर को कौन हैंडल कर सकता है, तो वो भी गाइस मैं आपको बताऊंगा। और साथ में गाइस आपको बता दूं राजस्थान रॉयल्स के दो प्लेयर ऐसे हैं जो खास तौर से गाइस इस मैदान पे काफी अच्छा करते हैं। तो अगर आप आज के मैच की एसएल या जीएल की team बना रहे हो तो अगर उन दो प्लेयर्स को अगर आपने team में नहीं लिया तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा विन करना। तो कौन से दो प्लेयर है वो मैं आगे बताने वाला हूं। साथ में आपको इसी वीडियो में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों team प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे आप बेस्ट team बना पाओगे। जैसी लास्ट मैच में विनिंग हुई ना, वैसे इस मैच में भी हो जाएगी। तो अभी भी लाइक नहीं किया है और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पक्का से गाइस कर दीजिएगा। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई क्वालिफायर का जो पहला मैच था वो तो खेला गया था नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। अब ये क्वालिफायर का दूसरा मैच है, ये खेला जाएगा एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में। अब यहाँ का पिच गाइस कैसा होने वाला है तो आपको बता दूं एम ए चिदम्बरम स्टेडियम का जो पिच है ना वो अपने स्पिन फ्रेंडली नेचर के लिए जाना जाता है। बट ये वाले आईपीएल में गाइस ऐसा कुछ ज्यादा देखने को मिला नहीं है। फास्ट बॉलर्स ने यहाँ पे काफी ज्यादा विकेट्स निकाले हैं। इसके अलावा रनों की बात करूं तो इस वाले वेन्यू पर भी गाइस अच्छे खासे रन बनते हैं। पिच काफी हद तक बैटिंग सपोर्टिव है। अगर आप वेन्यू स्टेट देखोगे तो इस वाले मैदान पे गाइस टोटल एक सौ सैंतीस मैच हुए हैं, जिसमें से जिस team ने पहले बैटिंग की उसने इकहत्तर, जिसने सेकंड बैटिंग की उसने चौंसठ और एवरेज स्कोर आप देखोगे 172 का है। तो मुझे ऐसा लग रहा है जो भी team गाइस पहले बैट करके अगर 200 के आसपास स्कोर बना देती है ना तो वो डिफेंड हो जाएगा। बाकी बट जो लास्ट दोनों मैच हुए ना अभी क्वालिफायर और एलिमिनेटर का, दोनों मैच किसने जीते? जिस team ने चेस किया है। तो चेजिंग मुझे आसान लग रही है और आज के मैच में भी ऐसा ही होगा, जो भी team टॉस जीतेगी पहले बॉलिंग करना पसंद करेगी। और एक काम गाइस पक्का से कर लेना, मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, ये आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। यहाँ पे गाइस मैं हर मैच की बिल्कुल फ्री team देता हूँ टॉस के बाद, तो इस टेलीग्राम चैनल को पक्का से ज्वाइन कर लेना। इसी वीडियो के गाइस डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक पिन किया हुआ है, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करोगे सीधा आपका चैनल ज्वाइन हो जाएगा और फ्री में team मिलती है और मैं खुद देता हूँ। पक्का से ज्वाइन कर लेना, कोई भी भाई मिस मत करना।
अब देखिए गई चेन्नई के इस वेन्यू पर जो अभी लास्ट तीन मैच खेले गए इनमें कैसा कैसा स्कोर बना है, इसके बेस पर आप team बनाओगे ना तो एक बेस्ट team आपकी बन पाएगी। 28 अप्रैल 2024 को गाइस यहाँ मैच हुआ था चेन्नई सुपर किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच। चेन्नई ने गाइस पहले बैट करके 212 बनाए थे, SRH इस वाले मैच में 134 रन पे ऑल आउट हो गई। तो SRH का इतिहास इस वाले मैदान के साथ उतना अच्छा है नहीं। और इस वाले मैच में भाई 12 विकेट पेसर्स को मिले थे, स्पिनर्स को केवल एक विकेट मिला, मतलब मैक्सिमम विकेट फास्ट बॉलर्स ने निकाले थे इस वाले मैच में। इसके बाद गाइस यहाँ पे 1 मई 2024 को मैच हुआ सीएसके और पंजाब किंग्स के बीच। सीएसके ने गाइस एक सौ बासठ बनाए, पंजाब किंग्स ने एक बना के मैच को विन किया। इस वाले मैच में फास्ट बॉलर्स को पांच विकेट मिले, स्पिनर्स को चार विकेट मिले, तो मतलब पिच काफी हद तक न्यूट्रल रहा। और इसके बाद यहाँ पे लास्ट मैच हुआ 12 मई 2024 को राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच। आरआर ने गाइस 141 बनाए, चेन्नई 145 बना गया। इस वाले मैच में पेसर्स को छह, स्पिनर्स को तीन विकेट मिले। तो गाइज आपको बता दूं इस वाले वेन्यू पर है ना दो तीन पिचेज हैं। अब आज का मैच कौन से पिच पे होगा ये अभी बताना बड़ा मुश्किल है, ये आपको मैं लाइव स्ट्रीमिंग में या टेलीग्राम पे बता दूंगा। बट यहाँ पे गाइज अगर आप बॉलर्स का सिलेक्शन कर रहे हो या प्लेयर्स का सिलेक्शन कर रहे हो तो उन प्लेयर्स को आपको team में रखना है जो अच्छी फॉर्म में है और क्वालिटी प्लेयर है। अब ये क्वालिटी प्लेयर आज के मैच के लिए कौन है वो अपन आगे वीडियो में देखने वाले हैं, इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखिएगा, अदरवाइज फिर लॉस हो जाएगा। बहुत सारे लोगों ने अश्विन को ड्रॉप कर दिया था क्योंकि उन्होंने वीडियो नहीं देखा मेरा। तो अगर आप पूरा वीडियो देखोगे आपको हर चीज समझ में आएगी, तो कंप्लीट वीडियो आपको देखना है। इसके अलावा देखिए SRH vs RR का गाइस क्वालिफायर का सेकंड मैच हो और इतना बड़ा मैच हो और My11Circle एप्लीकेशन आपको ऑफर ना दे ऐसा हो ही नहीं सकता। देखिए गाइस जितने लोग वीडियो देख रहे हैं या जितने लोग फैंटेसी खेलते हैं ज्यादातर लोग ग्रैंड लीग जरूर खेलते हैं। और ग्रैंड लीग गाइस इसलिए खेलते हैं क्योंकि वहां पे रैंक वन पे आपको एक करोड़ का कैश प्राइज मिलता है और साथ में अगर आप नीचे भी रैंक पे आ जाते हो ना वहां पे भी अच्छा खासा प्राइज मिल जाता है। बट गाइज मैं आपको इस वाले मैच में एक शानदार ऑफर दे रहा हूं। My11Circle ऐप पे जो ग्रैंड लीग होती है वो आप लोगों को पता है फोर्टी नाइन रुपीज की होती है, सब लोगों को पता है। अगर आप मेरे लिंक से जाके ऐप को डाउनलोड नहीं करते और आप डायरेक्ट ऐप में जाते हैं वहां से जाके ज्वाइन करते हो तो आपको फोर्टी नाइन रुपीज पे करने पड़ेंगे एक team के। और अगर आप पांच team लगा रहे हो तो आपको कम से कम दो सौ पचास रुपए पे करने पड़ेंगे। अब आपके लिए गाइज मैं ये चीज आसान कर देता हूं। आपको क्या करना है, My11Circle ऐप को मेरे जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन सेक्शन है और जो comment सेक्शन है वहां पे मैंने जो सबसे टॉप पे जो लिंक पिन किया हुआ है, अगर आप उस लिंक से जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो तो जो 49 की मेगा ग्रैंड लीग है ना गाइज वो रह जाएगी कट के एक रुपए की।
मतलब सीधे सीधे फोर्टी एट रुपीज का बेनिफिट है आपका एक टीम में। और उसमें भी गाइज आपको पांच टीम का मौका मिल रहा है, मतलब आप पांच टीम लगा सकते हो केवल पांच रुपए में। अब बताइए गाइज आपका जा क्या रहा है। मैं तो कह रहा हूं टॉप दस हजार में भी आ गए ना तो भी पांच रुपए से ज्यादा ही आएंगे। बट गाइज एक चीज ध्यान रखना, ये वाला जो ऑफर है ना वो नए यूजर्स के लिए। अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो भाई अपने रिलेटिव या फ्रेंड के मोबाइल लीजिए, उससे रजिस्टर करके इस ऑफर का फायदा उठा लेना। बार बार ये ऑफर नहीं मिलता। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन comment के लिंक से जाके डाउनलोड करके पक्का से ज्वाइन कर लेना। और गाइस चाहे आप मेगा ग्रैंड लीग के लिए डिपॉजिट करो या कोई भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने के लिए My11Circle पे जब भी अपना पहला डिपॉजिट करो ना, तब मेरा कोड जरूर डाल देना। कोड क्या है? एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस। एक्सपर्ट तेईस कोड जैसे ही आप डाल दोगे ना, आप जितना अमाउंट डिपॉजिट करोगे ना, कोई सा भी अमाउंट, उसका ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा, ना कि बोनस। मान लो आपने दो सौ डिपॉजिट किया तो दो सौ चालीस, पांच सौ किया तो छह सौ, हजार किया तो बारह सौ। तो गाइस ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेना और डिपॉजिट करते टाइम एक्सपर्ट तेईस कोड डाल देना ताकि मेरे भाइयों का बेनिफिट हो जाए। मैं यही चाहता हूं। तो पक्का से गाइस डिपॉजिट कर देना और ये कोड पक्का से डाल देना। और जब भी गाइस यहाँ पे मेगा ग्रैंड लीग आप विन कर जाते हो तो ये प्राइज मिलेगा फर्स्ट रैंक पे और साथ में पंद्रह सौ रुपए का बोनस पक्का से। और एक काम और कर लेना है guys, Sure Expert Support YouTube channel को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना। नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, जाके दबा देना, बेल आइकन की घंटे दबा के ऑल प्रेस कर देना। आप ये मत सोचना अब आईपीएल खत्म हो गया तो काम खत्म, भाई आईपीएल के बाद अब वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है, वहां की जर्नी और भी खतरनाक होने वाली है। तो अगर आपको वहां पे भी विनिंग करना है ना तो इस चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना, नीचे सब्सक्राइब का बटन है। और साथ में मेरे Telegram channel Sure Expert Support को भी ज्वाइन कर लेना डिस्क्रिप्शन और comment के लिंक से। But My11Circle app पे गाइस थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपनी रिस्क पर खेले, संभल के खेले। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स के इस क्वालिफायर टू मैच में कौन-कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको पिक करें, मतलब बेस्ट ग्यारह क्या होने वाले। तो बिल्कुल ध्यान से वीडियो देखिए और अभी भी भाई के लिए लाइक नहीं किया है तो कर देना गाइस। आज आपको बीस हजार लाइक्स तक पहुंचाना है मुझे पक्का से, सब भाई करेंगे अपन डेफिनेटली वहां तक पहुंचेंगे। तो विकेट कीपर सेक्शन में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से मैं बात करूं तो आप देखिए हेनरिच क्लासन है और इसका रिकॉर्ड है ना आरआर के अगेंस्ट अच्छा है। तीन मैच खेले इसने चौहत्तर रन बनाए पच्चीस के एवरेज। इस मैदान पे इसने दो मैच खेले सैंतीस रन बनाए और लास्ट तीन मैचों में आप देखिए बत्तीस, बयालीस, दो।
इसके बाद यहाँ पे संजू सैमसन आते हैं, राजस्थान रॉयल्स के कप्तान हैं, नंबर तीन पे खेलेंगे। संजू सैमसन का रिकॉर्ड गाइज़ आपको मैंने बोला था एसआरएच के अगेंस्ट अच्छा रहता है। एसआरएच के अगेंस्ट इसने 22 मैच खेले 46 की एवरेज से 791 रन बनाए। बट संजू सैमसन के साथ बस एक वीकनेस ज़रूर है। इस मैदान पे रिकॉर्ड है ना संजू सैमसन का थोड़ा सा खराब है। इस मैदान पे चार मैच में 49 रन ही बनाए, केवल 10-11 का एवरेज है, इतना कोई खास एवरेज नहीं है। और लास्ट तीन मैचों में अगर आप फॉर्म भी देखोगे तो वो भी थोड़ी खराब चल रही है, सत्रह, अठारह, पंद्रह। और ध्रुव जुरेल को तो मेरे अकॉर्डिंग रखने का कोई सवाल बनता नहीं है, इसको तो आप रखो तो ओनली ग्रैंड लीग में रखिए, स्मॉल लीग के लिए बेटर नहीं है। तो विकेट कीपर सेक्शन में गई, देखिए आज के मैच में ना दोनों प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट है। कौन कौन? संजू सैमसन को इसलिए रखना पड़ेगा क्योंकि कप्तान है, हाई प्रेशर वाला मैच होगा, उसके अकॉर्डिंग अच्छा कर सकता है। बस थोड़ा सा इस मैदान पे रिकॉर्ड खराब है, वो चीज देख लेना। और दूसरा क्लासन को डेफिनेटली पिक करना, क्योंकि गाइज ये दोनों प्लेयर आपको दो तरीके से पॉइंट देंगे, एक तो बैटिंग से रन बना के और दूसरा स्टंपिंग कैचिंग के भी पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि विकेट कीपरिंग करेंगे। इसलिए संजू सैमसन और क्लासन को तो रख लेना। अब अगर आप ये दो प्लेयर रख लेते हो तो बाकी के नौ कौन से होने वाले हैं वो अपन अभी आगे देखने वाले हैं। इसके बाद गाइज यहाँ पे मैं बात करूं सनराइजर्स हैदराबाद की बैटिंग सेक्शन। अब सनराइजर्स हैदराबाद की बैटिंग सेक्शन देखते हैं तो दो प्लेयर जरूर नाम में आते हैं, ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा। ये दोनों प्लेयर ऐसे हैं गाइज, अगर चल गए ना तो 10 ओवर में भाई 150 बना दे, इस तरीके के प्लेयर है, नहीं तो जल्दी आउट हो जाए। पर इन दोनों के लिए चलना इतना आसान होगा नहीं, क्योंकि राजस्थान के पास क्वालिटी स्पिनर है अश्विन और चहल, कहीं ना कहीं फंसा सकते हैं। तो ट्रेविस हेड का अगर आप देखोगे तो ओपन करेगा। वैसे राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट हेड का रिकॉर्ड अच्छा है, एक मैच खेला है, 58 रन बनाए, लास्ट दो मैचों में जीरो जीरो रन पे आउट हो रहा है। तो हाई पॉसिबिलिटी है कि आज के मैच में फॉर्म में आ जाए, क्योंकि दो मैच से फ्लॉप चल रहा है। Abhishek Sharma left handed batter है, ओपन करने वाला है। लास्ट तीन मैचों में तीन छियासठ सेवेंटी फाइव, इसका भी इस मैदान पे रिकॉर्ड देखोगे तो चार मैच में केवल छप्पन रन बनाए, सामने वाली team के अगेंस्ट पांच मैच 97 रन, चौबीस का एवरेज। अब्दुल सामद, ये मेरे अकॉर्डिंग उतना ज्यादा खास पिक नहीं है, क्योंकि इस आईपीएल में अब्दुल सामद की अगर आप फॉर्म देखोगे तो उतनी अच्छी रही नहीं है। लास्ट तीन मैचों में आप देखिए सोलह ग्यारह तीन, कहीं ना कहीं फॉर्म के साथ स्ट्रगल है। और इस मैदान पे चार मैच खेले, पैंतालीस रन बनाए ग्यारह के एवरेज से। और आरआर के अगेंस्ट देखोगे तो इकतीस का एवरेज है। और यहाँ पर है राहुल त्रिपाठी, ये आज के मैच का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर बन चुका है, क्योंकि बहुत ही अच्छी फॉर्म में है। नंबर तीन पोजीशन पे खेलने वाला है। लास्ट मैच में पचपन, उससे पहले तैंतीस, उससे पहले ग्यारह। और इस मैदान पे अगर आप इसका एवरेज देखोगे ना, पांच मैच एक सौ तैंतालीस रन उनतीस का एवरेज। और सामने वाली team RR के अगेंस्ट छह मैच एक सौ तैंतालीस रन चौबीस का एवरेज।
अब क्या करे भाई, बड़ा कंफ्यूजन है। गाइस देखिए मेरे अकॉर्डिंग आज के मैच में SRH अच्छा कर सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है, ठीक है। तो SRH के ऊपर की तीन बैटर है ना, ये तो आपको रखने पड़ेंगे। अब हो सकता है ये जल्दी आउट हो जाए, वो मैं ये नहीं कह सकता, बट ये प्लेयर ऐसे है अगर ये चल गए ना तो फिर थमते नहीं है, इस लेवल के प्लेयर है। तो अभिषेक शर्मा, ट्रेविस हेड और राहुल त्रिपाठी, ये तीन प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग आपके team में होने चाहिए। और आज के मैच में गाइज मैं आपको बता दूं, दो बॉलर ऐसे हैं पक्का से रख लेना, कौन से है वो मैं आगे आगे वीडियो में बता दूंगा, इसलिए वीडियो अगर आप स्किप करने की सोच रहे हो तो बहुत बड़ी गलती आप कर रहे हो, कहीं ना कहीं आप गलत प्लेयर मिस कर जाओगे। राजस्थान रॉयल्स की तरफ से बैटिंग सेक्शन में गाइस कौन सा प्लेयर आज के मैच में बेस्ट है आरआर की तरफ से? आरआर की तरफ से यशस्वी जायसवाल अब फॉर्म में आ चुका है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है, ओपन करेगा। लास्ट मैच पे 45 बनाए थे, इस मैदान पे रिकॉर्ड खराब है, दो मैच चौंतीस रन, सत्रह का एवरेज है। सामने वाली team के अगेंस्ट SRH के अगेंस्ट छह मैच दो सौ चौबीस रन, सैंतीस का एवरेज। कैडमोरे की बात करें, ओपन करेगा, बीस अठारह अठारह। ये प्लेयर ऐसा है जनरली बीस पच्चीस रन ऐसे बनाता है और फिर एक शॉट खेल के आउट हो जाता है, इस तरीके का प्लेयर है। रोवमैन पॉवेल ये गाइस फिनिशिंग का रोल प्ले करता है, तो इसको team में रखने पे कोई बेनिफिट है नहीं, ये सोलह बीस रन ऐसे ही बनाता है। और लास्ट तीन मैचों में देखिए सोलह चार तेरह। वैसे SRH के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है रोवमैन पॉवेल का, दो मैच में 94 रन है, पैंतालीस का एवरेज है। और शिमरन हेटमायर जैसे ही team के साथ जुड़ा, team आते ही मैच जीत गई, क्योंकि जिस दिन इसने छोड़ा था ना इंजरी की वजह से, तब से हारे जा रही थी, क्योंकि ये team है ना, ये प्लेयर लास्ट मोमेंट में आके इंपैक्ट दिखाता है। दस बारह के एवरेज से रन बना रहे हो ये बना देता है। और लास्ट तीन मैचों में छब्बीस तेरह जीरो, और इसका भी रिकॉर्ड SRH के अगेंस्ट अच्छा है, चौंतीस का एवरेज है। बट ये वाला मैदान हेटमायर को सूट नहीं करता, चार मैच में केवल पैंतालीस रन बनाए। तो यहाँ पे गाइज मेरे अकॉर्डिंग दो प्लेयर ज्यादा बेस्ट है, जायसवाल को तो रखना ही रखना है, ये तो इंपॉर्टेंट है। कैडमोरे को रख सकते हो, नहीं तो ड्रॉप भी कर सकते हो, आप पे डिसोर्ट हो क्या करना है। वैसे मैंने आज के मैच की दो team बनाई है, दोनों में आपको दिखा दूंगा इनको कैसे यूज करके चलना है। इसके बाद गाइस बात आती है ऑलराउंडर सेक्शन की। अब सनराइजर्स हैदराबाद के पास देखिए तीन ऑलराउंडर है, जिसमें से सबसे बढ़िया की बात करोगे तो नीतीश रेड्डी है। कहीं ना कहीं आपको बॉलिंग से कुछ खास नहीं करेगा, पर बैटिंग से रन बना के देता है। और लास्ट तीन मैचों में इसने बनाए नौ सैंतीस बीस, और इसका रिकॉर्ड आरआर के अगेंस्ट अच्छा है। आरआर के अगेंस्ट ने एक मैच खेला हुआ है, सेवेंटी सिक्स रन बनाए। शाहबाज अहमद की फॉर्म तो गाइस वैसे ही बहुत खराब चल रही है, लास्ट तीन मैचों से ना तो एक भी विकेट मिला है, ना बैटिंग से रन बना पा रहा है। और यहाँ पे है सनवीर सिंह, ये मुझे लगता नहीं आज का मैच खेलेगा, लास्ट तीन मैचों में चौदह रन बनाए। तो आज के मैच में ऐसा रहे ना, सनवीर सिंह की जगह या तो जयदेव उनादकट को ला सकती है, बैक कर सकती है पहला, दूसरा मार्को जैनसन, एडन मकराम या ग्लैन फिलिप्स, इन तीन में से कोई एक ओवरसीज प्लेयर भी खेल सकता है जो नीडेड है SRH को।
तो यहाँ पे आज के मैच के लिए तो नीतीश रेड्डी ही बेटर है, जिसको आप लेके आ सकते हो। पर राजस्थान रॉयल्स का ऑलराउंडर सेक्शन गाइस काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है, क्योंकि अश्विन गाइस इनका जो सबसे सीनियर प्लेयर है वो भाई बहुत अच्छी फॉर्म में आ चुका है। लास्ट मैच में तो मैन ऑफ द मैच था आरसीबी वाले मैच में, और इसने लिए थे दो विकेट, पूरा मैच घुमा दिया था इसने कैमरॉन ग्रीन और मैक्सवेल का विकेट लेते ही नहीं तो 200 प्लस बनाती आरसीबी आराम से। और इसके अलावा सामने वाली team के अगेंस्ट 20 मैच 12 विकेट और इस मैदान पे 46 मैच छप्पन विकेट। और आपको बता दूं चिदम्बरम स्टेडियम का ये ग्राउंड अश्विन को सूट कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे स्पिन को भी अच्छी मदद मिल जाती है। अगर ये पिच आज का मैच स्लो पिच पे हो गया ना तो ये काफी ज्यादा बेटर करने वाला है अश्विन आज के मैच में। और इसके अलावा यहाँ पे रियान पराग जो कि नंबर चार पे खेलेगा और शानदार फॉर्म में चल रहा है, लास्ट तीन मैचों में छत्तीस, अड़तालीस, सैंतालीस। तो भाई आज के मैच में आरआर के तो दोनों ऑलराउंडर team में रख लेना, अश्विन को भी ले लेना भाई इंपॉर्टेंट है, और रियान पराग को भी ले लेना, दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, रखना पड़ेगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पिक है। इसके बाद गाइस बात आती है सनराइजर्स हैदराबाद की बॉलिंग सिलेक्शन की। एसआरएच की तरफ से अगर आप देखोगे तो चार बॉलर गाइस यहाँ पे है। पहला है पैट कमिंस जो कि team के कप्तान है, इस मैदान पे नौ मैच सात विकेट है, सामने वाली team के अगेंस्ट पांच मैच आठ विकेट है। तो कमिंस को मैंने पंट प्लेयर में इसलिए डाला था क्योंकि आरआर के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है। और लास्ट तीन मैचों में भाई तीन विकेट लिए हैं, तीस रन एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। तो भुवनेश्वर कुमार आज के मैच में वैसे लास्ट दो मैचों से विकेट मिल नहीं रहे, वैसे इंपैक्टफुल हो सकता है ये। और नटराजन तो डेफिनेटली पिक करके चलिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेथ में बॉलिंग कराता है, विकेट निकाल के देगा। और लास्ट तीन मैचों में तीन विकेट है। इस मैदान पे छह मैच पांच विकेट, सामने वाली team के अगेंस्ट छह मैच छह विकेट। और विजयनाथ इतना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं देना। इसके अलावा राजस्थान रॉयल्स की बॉलिंग में बड़ा कंफ्यूजन है, बट गाइस मैंने एक बॉलर को अपनी पंट प्लेयर में डाला था जिसका नाम है आवेश खान। भाई गजब फॉर्म में चल रहा है ये प्लेयर, और आवेश खान का रिकॉर्ड भी अच्छा है इस मैदान पे, चार मैच सात विकेट है। और सामने वाली एसआरएच को बहुत परेशान करता है ये, छह मैचों में दस विकेट है और लास्ट तीन मैचों में तीन और दो पांच wicket. Sandeep Sharma fast bowler है, इसकी फॉर्म गाइस थोड़ी खराब हुई है, हो सकता है आज के मैच में team कुलदीप सेन को भी खिला ले। और चहल और बोल्ट की बात करें, बोल्ट को लास्ट दो मैचों में दो विकेट, और चहल की बात करें ये भी हर मैच में एक आध विकेट ले लेता है, दो तीन चार। तो चारों में सबसे अच्छी फॉर्म में अगर राजस्थान रॉयल्स की बॉलिंग देखोगे तो अश्विन और आवेश खान है कहीं ना कहीं फॉर्म में। बाकी आप बोल्ट और चहल को भी यूटिलाइज कर सकते हो, कोई दिक्कत है नहीं, लेना चाहो ले सकते हो। सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से आज के मैच में देखिए प्लेइंग इलेवन में चेंज हो सकता है। ग्लेन फिलिप्स आपको डायरेक्ट खेलते हुए देखिए, उमरान मलिक आ जाए, वॉशिंगटन सुंदर, उनाटकट, उनाटकट आपको डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आता हुआ दिख सकता है। राजस्थान रॉयल्स की तरफ से मुझे लग रहा है आज के मैच में कुलदीप सेन खेल सकता है, या फिर डी फेरिया, शुभम दुबे, नैंद्रे बर्गर और कोटियान है, इनमें से कोई आ सकता है एज ए इंपैक्ट प्लेयर के रूप में, बट कोई भी आए मत रखना, उतना कोई खास पिक नहीं है ये चारों में।
अब गाइस देखिए प्लेयर बैटल आपको दिखाता हूं जिससे आप आज के मैच में बड़ा प्लेयर ड्रॉप कर सकते हैं। अब अभिषेक शर्मा मोस्टली लोगों की team में होगा, बट अभिषेक शर्मा आवेश खान के अगेंस्ट में गाइस स्ट्रगल करता है। आप देखिए आवेश खान सात बॉलों में केवल दो रन बनाने दिया है, उसको दो बार आउट कर चुका है। तो अभिषेक शर्मा के लिए आज के मैच में भी रन बनाना इतना आसान होगा नहीं, आवेश खान के अगेंस्ट स्ट्रगल दिख रहा है। इसके अलावा राहुल त्रिपाठी को चहल भाई चौदह चौवालीस बॉलों पे दो बार और ट्रेंट बोल्ट देखिए सत्रह बॉलों पे दो बार आउट होकर। तो राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा दोनों रिस्की रडार में है आज के मैच में। अब्दुल सामद चहल यहाँ पे ग्यारह बॉलों में दो बार आउट कर चुका है। इसके अलावा यहाँ पे आप संजू सैमसन देखिए, भुवनेश्वर कुमार चार बार आउट कर चुका है संजू सैमसन को, आप देख सकते हैं यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार के अगेंस्ट। रियान पराग को पैट कमिंस और नटराजन दो दो बार आउट कर चुका है। तो जितने ये हाईली सिलेक्शन वाले प्लेयर है ना आज के मैच में रिस्की रडार में रहेंगे, तो जो भाई ग्रैंड लीग खेल रहा है इनको आप ड्रॉप कर सकते हो ये बैटल देख के। सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से क्या कोई बदलाव होगा आज के मैच में? हो सकता है। जो प्लेयर मैंने बताए हैं आपको, मैक्रो जैनसन, मकराम, ये खेल सकते हैं अगर हो पॉसिबल हुआ तो। राजस्थान रॉयल्स की तरफ से कुलदीप सेन आ सकता है, इसका रिकॉर्ड लास्ट तीन मैच में अच्छा था, छह विकेट लिए हैं, तो संदीप शर्मा की जगह team खिला सकती है। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई आज के मैच की क्या team मैंने बनाई है। तो गाइस देखिए आप लोगों के लिए दो team मैंने बनाई है, दोनों आपको दिखा देता हूं। उससे पहले गाइस इस वीडियो पे जो बीस हजार लाइक्स का टारगेट है ना, ये आप लोगों को कंप्लीट कराना है। अब सब भाई को लग रहा होगा कि भाई अभी तो लाइक ही बहुत कम हुआ है, कैसे पहुंचेंगे। देखिए हर जो भी व्यूअर्स है, हर बंदा लाइक करेगा तो अपन जरूर वहां तक पहुंचेंगे, पक्का से लाइक करना। और साथ में गाइस इस sure expert support YouTube channel को पक्का से सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करना, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं या लाइव स्ट्रीमिंग करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए और आप सीधा मेरे साथ जुड़ जाए। तो पक्का से सब्सक्राइब कर लेना। और कप्तान वाइस कप्तान भी बताने वाला हूं। पहली team दिखा देता हूं, ये वाली सेफ team है जो आप यूज कर सकते हो। फिर दूसरी team भी बताऊंगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई रिस्की team भी दिया करो, वो भी दिखाऊंगा। पहली दिखा देता हूं। विकेट कीपर में संजू सैमसन और हेनरिच क्लासन को मैंने रखा है, दोनों कीपर बैटर। बैटिंग सेक्शन में ट्रेविस हेड, यशस्वी जायसवाल, दोनों शानदार बैटर। ऑलराउंडर में रियान पराग और अश्विन, ये दोनों राजस्थान के मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। और यहाँ पे रखा है अभिषेक शर्मा और पैट कमिंस को, ये आप देख सकते हैं अभिषेक शर्मा, पैट कमिंस। और बॉलिंग सेक्शन में रखा है नटराजन को, भुवनेश्वर कुमार को और आवेश खान को। तो ये वाली team as a safe team में आप हेड टू हेड वगैरह में यूज कर सकते हैं, क्योंकि इस team में मैंने सारे क्वालिटी प्लेयर्स को team में रखा है। अब दूसरी team भी आपको दिखा देता हूं। दूसरी team में गाइज मैंने क्या करा है, लगभग team सेम है, विकेट कीपर सेम है, संजू सैमसन क्लासन दोनों को रखा है। बैटिंग में ट्रेविस हेड जायसवाल के साथ मैंने कैडमोरे को रखा है। मान लो कैडमोर आज के मैच में जबरदस्त फॉर्म कर जाए, परफॉर्म कर जाए, तो Cadmore as a differential pick है। यहाँ पे रियान पराग, पैट कमिंस और नीतीश रेड्डी को रखा है, क्योंकि आवेश खान अगर मान लो अभिषेक शर्मा को आउट कर देता है या ये प्लेयर जल्दी आउट हो जाता है तो नीतीश रेड्डी भी एक अच्छा पिक है, मिडिल ऑर्डर में आके अच्छी बैटिंग कर सकता है SRH की तरफ से। बॉलिंग में नटराजन, यजवेंद्र चहल और ट्रेंट बोल्ट। तो अगर आप इस वाली team को देखोगे तो ये थोड़ी सी डिफरेंशियल है अगर आप चाहो तो इसमें, क्योंकि कैडमोरे डिफरेंशियल पिक है, नीतीश रेड्डी डिफरेंशियल पिक है, यजवेंद्र चहल और ट्रेंट बोल्ट ये दोनों डिफरेंशियल है, तो ये वाली team भी आप यूटिलाइज कर सकते हो, बट ये थोड़ी सी हाईली रिस्की है, पहली वाली थोड़ी सेफ team है जो आप ले जा सकते हो। इसके अलावा My11Circle ऐप पे गाइस फोर्टी नाइन रुपीज की मेगा ग्रैंड लीग आपको एक रुपए में मिल रही है, जिसमें भी पांच team का मौका है, मतलब आपके पांच रुपए लगेंगे और आप पांच team के साथ जाके ज्वाइन कर सकते हो। और जहां पे रैंक वन आ गई तो एक करोड़ का cash prize है। तो पक्का से जाके नीचे लिंक जो दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, comment में टॉप पे पिन किया हुआ, उससे जाके डाउनलोड करना है और ऑफर का फायदा उठा लेना। एक घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन कर लेना, अदरवाइज फायदा नहीं मिलेगा। जितने यूजर है जो देख रहे हैं पक्का से। कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में चॉइस देखिए गई सी और वीसी के लिए आज के मैच में अगर मैं बात करूं तो Travis Head, Sanju Samson, Klaasen, इनमें से ही किसी को बनाने वाले हैं। बाकी मैं फाइनली किसको बनाऊंगा वो या तो लाइव स्ट्रीमिंग में बता दूंगा या टेलीग्राम पे टॉस के बाद बता दूंगा। तो S R, SRH versus RR qualifier two match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बनाएगा? जिनको आंसर देना है वो comment सेक्शन में जाके दे सकता है। जाते जाते गाइज वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना। मेरा वीडियो गाइज फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पज से था, और ऐसे ही वीडियो देखते रहो और ऐसे ही प्यार देते रहो। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।